नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं नीलेश महाराज जय वेंकटेश जी सावित्री ज्योतिष श्रृंखला को आज आगे बढ़ाते हुए मेरे प्यारे मित्रों, आज हम बात करेंगे कि नौ ग्रहों की महादशा कितने वर्षों की होती है। चाहे सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, राहु, केतु, ये जो नौ ग्रह हैं, इन ग्रहों की महादशा कितने वर्षों की होती है आज हम ये बताएंगे। और आज हम बताएंगे कि नक्षत्रों के माध्यम से महादशा कैसे निकाला जाता है। आपका यदि कौन सा नक्षत्र है, 27 नक्षत्र होता है, उन 27 नक्षत्र में आपका कौन सा नक्षत्र है, उस नक्षत्र के माध्यम से आज आपको बताएंगे कि आपकी महादशा किस ग्रहों की चल रही है, ये भी आपको जानकारी प्राप्त होगा। और 27 नक्षत्र में कौन सा अंक आ रहा है, आज हम अंक से बताएंगे कि किन ग्रहों की महादशा चल रही है। देखिए, जो ज्योतिष जानते हैं उनको तो मालूम हो जाएगा, लेकिन जो विद्यार्थी नए हैं, जो ज्योतिष सीख रहे हैं, उनके लिए यह अद्भुत विषय है। और जो ज्योतिष नहीं जानते हैं उनको भी आज मैं सरलता से बताता हूँ कि आप अपने कुंडली में देख सकते हैं कि आपका किस ग्रहों की महादशा चल रही है या किस ग्रह की महादशा में आपने जन्म लिया है, या नक्षत्रों के माध्यम से आप बताएंगे कि महादशा कैसे निकाला जाता है, या अंकों के माध्यम से आज आपको संपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी कि महादशा कैसे निकलता है। फिर तो एक निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप अवश्य लाइक करें। फिर तो आगे बढ़ते हैं। आज का जो मुख्य विषय है कि नौ ग्रहों की महादशा कितने वर्षों की होती है और नक्षत्रों से निकालें महादशा नक्षत्र संख्या। आज हम संपूर्ण जानकारी यहाँ आपके सामने प्रस्तुत करें। परंतु देखिए, सबसे पहले आप समझ लीजिए कि ग्रहों की जो महादशा निकाला जाता है, किन ग्रहों का कितना वर्ष तक महादशा रहता है, यहाँ मैं विवेचन किया हूँ। सबसे पहले सूर्य की महादशा आती है ज्योतिष के माध्यम से, कुंडली में आप देखेंगे तो सूर्य की महादशा अपने ऊपर पहले आता है। तो सूर्य की महादशा जो रहता है 6 वर्ष की होती है। सूर्य की महादशा 6 वर्ष की होती है और चंद्रमा की महादशा 10 वर्ष की होती है, क्योंकि सूर्य के बाद चंद्रमा आएगा और चंद्रमा के बाद मंगल की जो आएगी, मंगल की महादशा 7 वर्ष की होती है और मंगल के बाद राहु आएगा। यहाँ समझने की बात यह है, ऐसा नहीं कि मंगल के बाद बुध आ जाएगा, मंगल के बाद राहु आएगा। तो राहु की महादशा 18 वर्ष की होती है। राहु की महादशा के बाद गुरु की महादशा आती है, तो गुरु की महादशा 16 वर्ष की होती है। और गुरु की महादशा के बाद शनि की महादशा आती है और शनि की महादशा 19 वर्ष की होती है। उसके बाद शनि के बाद आता है बुध की महादशा। बुध की महादशा 17 वर्ष की होती है। अपने जीवन में 17 वर्ष बुध का महादशा चलता है। उसके बाद आता है केतु की महादशा और केतु जो है 7 वर्ष की महादशा होती है, 7 वर्ष तक रहता है। केतु के बाद शुक्र की महादशा आती है और शुक्र की महादशा जो है 20 वर्ष की होती है। तो पहले आप समझ सरलता से कि जो महादशा आपका आएगा, पहले सूर्य की महादशा आती है, फिर चंद्रमा की आती है महादशा, फिर मंगल की आती है, फिर राहु की आती है, फिर गुरु की आती है, फिर शनि की आती है, फिर बुध की आती है, फिर केतु की आती है, फिर शुक्र की आती है। ये श्रेणी है और ऐसे ही महादशा आता है। सूर्य जो है 6 वर्ष का होता है, चंद्रमा 10 वर्ष का होता है, मंगल 7 वर्ष की महादशा होती है, राहु 18 वर्ष, गुरु 16 वर्ष, शनि 19 वर्ष, बुध 17 वर्ष, केतु 7 वर्ष और शुक्र 20 वर्ष तक, ये जो है इतने वर्षों तक इन ग्रहों की महादशा रहती है। फिर मैं तो अब हम बताने चल रहे हैं कि अब आपको एक सूत्र याद रखना है। इन सूत्रों के माध्यम से आपको मालूम पड़ जाएगा कि किस नक्षत्र में हम जन्म लिया। नक्षत्रों के माध्यम से आज बताएंगे कि कौन से ग्रह की महादशा चल रही है। तो नक्षत्रों के माध्यम से हम बताएंगे किस ग्रह की महादशा चल रही है, तो उस ग्रहों को आपको याद रखना। वो सूत्र क्या है? अ चं कु रा जी स बु के सु, यही सूत्र आपको याद रखना है। अ चंकु माने सूर्य चंद्र मंगल, अ चंकु रा माने राहु, अ चंकु रा जी माने गुरु, अ चंकु रा जी स माने शनि और बु केसु बुध केतु शुक्र। यही सूत्र है जो मैंने सिस्टम बताया कि पहले इन ग्रहों से आएगा। आप ये याद रखिएगा, जो मैं यहाँ सूत्र लिखा हूँ, ये नियम लिखा हूँ, अ चंकु रा जी स बु के सु। अ माने सूर्य, च माने चंद्रमा, कु माने आपका मंगल, रा माने राहु, जी माने गुरु, स माने शनि, बु माने बुध, के माने केतु, सु माने शुक्र। अ चंकु रा जी स बु के सु, यही सूत्र आपको बैठाना है, क्योंकि 9 ग्रह होते हैं और 9 ग्रहों से हम बताएंगे कि किस नक्षत्र में आपका जन्म हुआ है और नक्षत्रों के माध्यम से किन ग्रहों की महादशा आपके ऊपर चल रही है या किन ग्रहों के आप महादशा में जन्म लिए हैं। क्योंकि देखिए मैं यहाँ 3 नक्षत्र लिखा हूँ, ये 27 नक्षत्र होता है। अगर आपको 27 नक्षत्र याद रहेगा तो बहुत सरलता से आप इसको देख सकते हैं। 27 नक्षत्रों का नाम क्या है? अश्विनी, भरणी, कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा, आर्द्रा, पुनर्वसु, पुष्य, लेखा, मघा, पूर्वा फाल्गुनी, उत्तरा फाल्गुनी, हस्त, चित्रा, स्वाति, विशाखा, राधा, ज्येष्ठा, मूल, पूर्वा खड़ा, उत्तरा खड़ा, श्रवण, धनिष्ठा, शतभिष, पूर्वा भाद्रपद, उत्तरा भाद्रपद, रेवती, ये 27 नक्षत्र होते हैं। तो मान लीजिए अगर आपका जन्म, अब ये सूत्र क्या याद रखना है, ये कृतिका नक्षत्र से लागू होगा। अश्विनी, भरणी यहां से आपको नहीं गिनना है, इसलिए मैं लिखा हूं आपको कृतिका नक्षत्र से आपको करना है। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति आपसे कहता है कि पंडित जी मेरा जो जन्म हुआ है मृगशिरा नक्षत्र में जन्म हुआ है, मेरा जन्म मृगशिरा नक्षत्र में जन्म हुआ है। अब आप उसका महादशा कैसे निकालेंगे, किस ग्रहों की चल रही है, तो जो मैंने सूत्र बताया अचंकु राजी सब भूकेशु, इसको आपको बैठा लेना है। अब मृगशिरा आपको जोड़ना है तो यहाँ अश्विनी से आपको नहीं जोड़ना है, आपको कृतिका नक्षत्र जोड़ना है। जैसे कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा, क्या आ गया, तीसरा आ गया। कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा। कोई आपसे प्रश्न करता है पंडित जी मेरा जन्म मृगशिरा नक्षत्र में हुआ है तो किस ग्रह की महादशा चल रही है, तो वही सूत्र लागू होता है। यहाँ आपको कृतिका से जोड़ना आपको याद रखना है, अश्विनी भरणी से नहीं जोड़ना है, कृतिका से ये सूत्र चालू होगा। तो कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा, तो तीसरा आ गया, तो आपको वही सूत्र रखना है। अचंकु मैंने जो बताया, तो सूर्य, चंद्र, मंगल। तो अगर मृगशिरा नक्षत्र है तो उस व्यक्ति का जन्म जो है मंगल की महादशा में हुआ है। अब आप सरलता समझ गए। अब और आपको बताने चल रहा हूं अगर मान लीजिए मैं यहाँ लिखा भी हूँ, अगर किसी का जन्म कृतिका नक्षत्र में, उत्तरा फाल्गुनी या उत्तरा श्रावण में जन्म हुआ हो तो समझ लीजिए उनकी सूर्य की महादशा में जन्म लिए हैं। अगर रोहिणी नक्षत्र हो, हस्त नक्षत्र हो, श्रवण नक्षत्र हो, समझ लीजिए चंद्रमा की जो है महादशा में उन्होंने जन्म लिया है। अगर मृगशिरा हो, चित्रा हो, धनिष्ठा नक्षत्र हो तो समझ लीजिए आपका जो है मंगल की महादशा में आपका जन्म हुआ है। अगर आर्द्रा नक्षत्र हो, स्वाति हो, शतभिषा हो तो समझ लीजिए कि राहु की महादशा में आपका जन्म हुआ है। पुनर्वस, विशाखा और पूर्वाभाद्र नक्षत्र समझ लीजिए आपका गुरु की महादशा में आपका जन्म हुआ है। पुख्य, अनुराधा, उत्तराभाद्रपद ये नक्षत्रों समझ लीजिए आपका शनि की महादशा में आपका जन्म हुआ है। श्लेखा, ज्येष्ठा, रेवती, अगर ये नक्षत्र में आपका जन्म हुआ है तो समझ लीजिए आपका बुध की महादशा में आपका जन्म हुआ है। अगर मान लीजिए मघा, मूल, अश्विनी नक्षत्र हो तो समझ लीजिए आपका केतु की महादशा में आपका जन्म हुआ है। पूर्वा फाल्गुनी, पूर्वाषाढ़ा और भरणी नक्षत्र हो तो समझ लीजिए आपका शुक्र की महादशा में आपका जन्म हुआ है। ये आप सरलता से समझ लीजिए। तो आपका एक नियम और बताने चल रहा हूँ, कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा, आद्रा, पुनर्वस, पुख्य, श्लेखा, मघा, पूर्वा फाल्गुनी। मैंने कहा कृतिका से ही चालू होगा नियम, ये सूत्र जो है कृतिका से चालू होगा। तो समझ लीजिए कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा आपको 27 नक्षत्र आप याद रखेंगे तो सरलता से आप बता सकते हैं। तो कृतिका माने सूर्य, रोहिणी माने चंद्रमा, मृगशिरा माने मंगल, आद्रा माने राहु, पुनर्वस माने गुरु, पुख्य माने शनि, श्लेखा माने बुध, मघा माने केतु, पूर्वा फाल्गुनी माने शुक्र। यानी अगर ये नक्षत्र है तो इन ग्रहों की दशा आपके जन्म हुआ है, इन नक्षत्रों के अगर देखेंगे तो इन ग्रहों की महादशा में आपका जन्म हुआ। तो सरलता समझ लीजिए कृतिका चलेंगे तो कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा, आद्रा, पुनर्वस, पुख्य, श्लेखा, मघा, पूर्वा, क्योंकि ये 9 हैं तो 9 9 नक्षत्र से आपको जोड़ना है। तो 9 जोड़ेंगे तो पूर्वा फाल्गुनी शुक्र, फिर आप आइए उत्तरा फाल्गुनी, हस्त, चित्रा, स्वाति, विशाखा, अनुराधा, ज्येष्ठा, मूल, पूर्वा खड़ा, माने उत्तरा फाल्गुनी से आपका एक, फिर आगे सूर्य, चंद्र, मंगल, राहु, गुरु, शनि, बुध, केतु, शुक्र। फिर पूर्वा फाल्गुनी में आप जाएंगे उत्तराखंड, श्रवण, धनिष्ठा, शनि, पूर्वा फाल्गुनी, उत्तरा भाद्रपद, रेवती, अश्विनी, भरणी, ये आपका आ गया। तो आप यहाँ से देखिए सूर्य, चंद्र, आपका मंगल, राहु, गुरु, शनि, बुध, केतु, शुक्र। तो आप समझ लीजिए ये 3 नक्षत्र से आप ऐसे आपको ऐसे भी जोड़ना है तो कृतिका से जोड़ेंगे, तो आपसे भी आप चलेंगे तो 27 नक्षत्रों का ये 9 ग्रहों का आपको करना है। सूत्र आपको ये रखना है, चंकु राजी सब बुकेशु, नक्षत्रों के माध्यम से आप निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई आपको कहता है कि पंडित जी मेरा जो है जन्म जो हुआ है, मान लीजिए धनिष्ठा नक्षत्र में हुआ है, धनिष्ठा नक्षत्र में हुआ है, तो आपको सूत्र वही याद रखना है, अचंकु राजी सब बुकेशु। अगर कोई कहता है पंडित जी मेरा जन्म जो है नक्षत्र धनिष्ठा नक्षत्र में, तो मेरी किस ग्रह की महादशा में जन्म हुआ है, तो आपका सूत्र लागू होता है कि आप यहाँ जोड़िए। व्यक्ति प्रश्न क्या पूछा है, धनिष्ठा नक्षत्र, तो कृतिका, रोहिणी, आद्रा, कृतिका शुरू होगा, कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा, आद्रा, पुनर्वस, पुख, अश्लेखा, मघा, पूर्वा फाल्गुनी, उत्तरा फाल्गुनी, हस्त, चित्रा, स्वाति, विशाखा, अनुराधा, ज्येष्ठा, मूल, पूर्वाषाढ़ा, उत्तराषाढ़ा, श्रवण, धनिष्ठा, शतभिष। धनिष्ठा की मैंने बात किया। अगर कोई कहता है कि मेरा जन्म जो है धनिष्ठा में हुआ है, तो अचंकु आपका तीसरा आ गया। फिर से मैं बता रहा हूं धनिष्ठा आपको जोड़ना कैसे, क्योंकि इसके लिए आपको 27 नक्षत्र आपको याद रखना है। तो कृतिका शुरू करें, कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा, आद्रा, पुनर्वस, पुख, श्लेखा, मघा, पूर्वा फाल्गुनी, उत्तरा फाल्गुनी, हस्त, चित्रा, स्वाति, विशाखा, अनुराधा, ज्येष्ठा, मूल, पूर्वाषाढ़ा, उत्तराषाढ़ा, श्रवण, धनिष्ठा। तो धनिष्ठा क्या आ गया, हम 9 9 चले गए, तीसरे बाद तीसरा आ गया, तो धनिष्ठा माने हो गया अचंकु। तो आपका जो है मंगल की महादशा में आपका जन्म हुआ। इसे आप सरलता समझ लीजिए। फिर तो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ ये मैं 27 नक्षत्रों से मैं बताया हूँ। मान लीजिए आपको 27 नक्षत्र यदि याद है तो आपको याद रखना है, यदि 3, 12, 21, या तो आप ऐसा समझ लीजिए 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 27 बाद फिर एक आ जाएगा। फिर तो आप समझ लीजिए, आप ये सरलता से ऐसे समझ लीजिए कि यदि किसी का ऐसे आप समझ पाएंगे, एक मिनट मैं आपको सरलता से बता दे रहा हूं। 27 नक्षत्र होता है। अब यहाँ जो नक्षत्र है ये दो छोड़ के कृतिका है, तो यदि आपका अब यहाँ अश्विनी से लेना है, अश्विनी, भरणी, कृतिका, 27 नक्षत्र मैंने बताया हूँ, ये लिखा भी हूँ मैं। अगर मान लीजिए आपका 3, 12, 21, अगर अश्विनी भरणी से जोड़ेंगे 27 नक्षत्र होता है। अगर तीसरा नक्षत्र हो, 12वां हो, 21वां हो, ये सरलता समझ लीजिए 3, 12, 21 नंबर नक्षत्र आता है तो समझ लीजिए आपका सूर्य की महादशा में आपका जन्म हुआ है। इसे आप सरलता समझ जाएंगे। अगर 4, 13, 22 नक्षत्र है, माने चौथा, 13वां, 22वां नक्षत्र है, तो समझ लीजिए आपका जो है चंद्रमा की महादशा में आपका जन्म हुआ है। अगर 5, 14, 23 नंबर है नक्षत्रों का, जो 27 नक्षत्र है, अगर पांचवा नक्षत्र हो, 14वां हो, 23वां हो, तो समझ लीजिए आपका मंगल की महादशा में आपका जन्म हुआ है। 6, 15, 24, अगर ये नक्षत्र का अंक संख्या आता है तो समझ लीजिए आपका जो है राहु की महादशा में आपका जन्म हुआ है। 7, 16, 25, 27 नक्षत्र में सातवां नक्षत्र हो, 16वां हो, 25वां नक्षत्र हो, समझ लीजिए आपका गुरु की महादशा में आपका जन्म हुआ है। 8, 17, 26, अगर 27 नक्षत्र में अगर ये आता है तो समझ लीजिए आपका जो है शनि की महादशा में आपका जन्म हुआ है। 9, 18, 27, तो समझ लीजिए अगर ये अंक आता है नक्षत्र से जोड़ेंगे तो समझ लीजिए आपका बुध की महादशा में आपका जन्म हुआ है। 10, 19, 2, तो समझ लीजिए आपका केतु की महादशा में आपका जन्म हुआ है। अगर 11, 20 और 1 अगर ये अंक आता है समझ लीजिए आपके जो है शुक्र की महादशा में आपका जन्म हुआ है। तो अंकों के माध्यम से आप निकाल सकते हैं, क्योंकि 27 नक्षत्र होता है और 27 नक्षत्र में कौन सा अंक है इसे आप देख करके, क्योंकि 3 से प्रारंभ किस लिए होगा, क्योंकि कृतिका मैंने जो सूत्र बताया तो आपको जोड़ना है यहाँ अश्विनी से, अश्विनी भरणी कृतिका, तीसरा आ गया तो आपको तीसरा देखना है, तो अश्विनी भरणी कृतिका आ गया, फिर रोहिणी चौथा आ गया, कृतिका रोहिणी मृगशिरा आद्रा पुनर्वस पोख्य अश्लेखा मघा पूर्वा फाल्गुनी, फिर उत्तरा फाल्गुनी हस्त चित्रा स्वाति विशाखा अनुराधा ज्येष्ठा मूल पूर्वाषाढ़ा, उत्तराखाड़ा श्रवण धनिष्ठा सविस पूर्वाभाद्र उत्तराभाद्र रेवती, और जो 2 महीने बता अश्विनी और भरणी, क्योंकि कृतिका चालू होगा। तो आप अंकों के माध्यम से भी बता सकते हैं कि किस ग्रह की महादशा चल रहा है। परंतु आशा करता हूँ ये नियम आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगले एपिसोड फिर मिलते हैं। नमस्कार।